हेलो नमस्कार साथियों, मैं सागर स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल exampur 2.0 पर। तो कैसे हैं आप लोग, जल्दी से आप लोग बताएंगे भाई। सभी साथी सभी साथी जल्दी से आ जाएंगे, सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे और जो भी आपके साथी हैं, भाई हैं, बंधु हैं, मित्र हैं, यार हैं, उनको भी आप लोग बुला लीजिए ताकि हमारे साथ वो भी आ सकें, हमारे साथ वो भी जुड़ सकें और सारी चीजों को बहुत अच्छे से समझ सकें। ठीक है भाई, फिर हम लोग क्या करते हैं, सेशन को स्टार्ट करते हैं। बहुत बढ़िया। तो सभी को गुड इवनिंग, सभी को राधे राधे, सभी को राम राम, सभी को गुड इवनिंग, सभी को राधे राधे, सभी को राम राम। हम लोग क्या करते हैं भाई, सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्लियर है? तो हम लोग क्या करते हैं भाई, सेशन को स्टार्ट करते हैं। लेकिन सेशन को स्टार्ट होने से पहले कुछ पॉइंट है, कुछ बिंदु है जो आपको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। आवाज आ रही है परफेक्ट? एक बार जल्दी से आप लोग हमें थम्स अप करके बता दो भाई, है ना। तो देखो, पहला पॉइंट ये है कि आप सभी को क्या करना है भाई, पहला पॉइंट ये है कि आप सभी को क्या करना है, exampur ऑफिशियल ऐप को क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। क्योंकि आपके जितने भी क्लासें चल रही हैं, जितने भी आपके बैचेस चल रहे हैं, सभी की सभी बैचेस की जो पीडीएफ है वो आपको कहां पे मिल जाएगी, exampur ऑफिशियल ऐप पर मिल जाएगी। कहां पे मिल जाएगी, exampur ऑफिशियल ऐप पर मिल जाएगी। ठीक है भाई, यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, पूरा का पूरा फ्री स्टडी कंटेंट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, फ्री स्टडी कंटेंट मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा कोई भी आपका साथी, भाई, बंधु, मित्र, यार ऐसा है जो भाई सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए बहुत अच्छा बैच चलाया गया है। कौन सा, विजयपथ बैच चलाया गया है। इसकी फीस रखी गई है कितनी, तो इसकी फीस रखी गई है भाई पांच सौ निन्यानवे रुपए। लेकिन आप लोग विजयपथ बैच के साथ क्या लेना चाहते हैं, नोट्स लेना चाहते हैं, तो आपको ये कोर्स कितने का पड़ जाएगा, नौ सौ निन्यानवे का पड़ जाएगा। कितने का, नौ सौ निन्यानवे का पड़ जाएगा। यदि आपका कोई भी साथी, भाई, बंधु, मित्र, यार ऐसा है जो भाई एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, तो मात्र एक रुपए में, मात्र एक रुपए में क्या दिया जा रहा है, इक्कीस टेस्ट सीरीज दी जा रही है। ये मात्र एक रुपए में होगा और इसमें आपको सॉल्यूशन भी मिलेगा, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अब ये देखो, आप लोग यदि सीआईएसएफ की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप लोग सीआईएसएफ की तैयारी कर रहे हैं तो सीआईएसएफ के लिए बहुत बढ़िया बैच चलाया गया है। कौन सा, विजेता बैच चलाया गया है। कौन सा बाबू, विजेता बैच चलाया गया है। इसकी जो क्लासें हैं वो आपकी दो तारीख से स्टार्ट हो जाएंगी और बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने क्या कर लिया, इस बैच को परचेस कर लिया। इसकी पूरी क्लासें आपको लाइव मिल जाएंगी। क्या मिल जाएंगी, लाइव मिल जाएंगी। क्लासेस पीडीएफ मिलेंगी, क्लास नोट्स मिलेंगे, हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे और इसके साथ साथ एमसीक्यू क्वेश्चन मिलेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, आपको सारी चीजें मिलेंगी। ठीक है भाई, और इसकी फीस कितनी है भाई, दो सौ निन्यानवे। कोई इसकी ज्यादा फीस भी नहीं है, कोई इसकी क्या है, ज्यादा फीस भी नहीं है। क्लियर है भाई, समझ रहे हैं आप लोग बात को?
चलो भाई करें क्लास के लिए बताएं भाई, ये क्लास आपकी, जैसे आप किसी भी एग्जाम, कोई भी एग्जाम देना चाहते हैं, जैसे आप सीआईएसएफ का एग्जाम देना चाहते हैं, आप यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम देना चाहते हैं, आप और भी जैसे कि ग्रुप डी का एग्जाम देना चाहते हैं, रेलवे के एग्जाम देना चाहते हैं, जिस भी एग्जाम में static gk आनी है, जीके जीएस आनी है, उस एग्जाम के लिए ये आपकी क्लास बहुत ज्यादा क्या है, महत्वपूर्ण है। उस एग्जाम के लिए ये आपकी क्लास क्या होगी, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होगी। ठीक है भाई, चलो जी हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये आपकी पूरी की पूरी टीम हो जाएगी किसकी, विजेता बैच की। ये आपकी पूरी की पूरी विजेता बैच की टीम हो जाएगी और विजेता बैच के डेमो भी स्टार्ट हो गए हैं। विजेता बैच के डेमो भी स्टार्ट हो गए हैं, तो आप लोग वहां पे देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे। ठीक है भाई, जैसे प्रदीप सर आपको हिंदी पढ़ाएंगे, किरण मैम आपको क्या पढ़ाएंगे, इंग्लिश पढ़ाएंगी, सागर सर यानी मैं आपको static gk पढ़ाऊंगा, वरुण सर आपको हिस्ट्री पढ़ाएंगे, शशांक सर आपको पॉलिटी पढ़ाएंगे और सौरभ सर आपको रीजनिंग पढ़ाएंगे, जियोग्राफी रश्मि मैम पढ़ाएंगी, देवेंद्र सर आपको इको पढ़ाएंगे, निशांत सर आपको मैथ पढ़ाएंगे और दीपमणि सर आपको क्या पढ़ाएंगे, साइंस पढ़ाएंगे। तो ये वो टीचर्स हो जाएंगे जो आपको क्या देंगे, क्लासेस देंगे। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ यदि आपका कोई भी साथी, भाई, बंधु, मित्र, यार या आप खुद ऐसे हैं जो बैंक की तैयारी कर रहे हैं, तो बैंकपुर पर चल रहा है आपका बहुत बढ़िया आधार बैच। इस पर दिया जा रहा है आपको कितना, सत्तर परसेंट का डिस्काउंट। कितना भाई, सत्तर परसेंट का क्या दिया जा रहा है, डिस्काउंट दिया जा रहा है। और ये आपको मिलेगा केवल इकतीस दिसंबर तक। कब तक, इकतीस दिसंबर तक आपको मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई। ये देखो आज का जो हमारा सेशन है वो क्या है भाई, आज का सेशन है हमारा GK GS plus static GK का। किसका, GK GS plus static GK का सेशन है। इस सेशन में हम लोग क्या पढ़ेंगे, जीके जीएस और static gk के प्रश्न पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, जीके जीएस और static gk के प्रश्न पढ़ेंगे। और ये जो प्रश्न होंगे ये कैसे होंगे, पीवाईक्यू आधारित होंगे। और हर एक प्रश्न का हम लोग क्या समझेंगे, एक्सप्लेनेशन समझेंगे। हर एक प्रश्न का क्या समझेंगे भाई, एक्सप्लेनेशन समझेंगे, है ना। सर थ्योरी नहीं करवाते हैं। अच्छा थ्योरी करवाते हैं, थ्योरी चलती है। थ्योरी आपकी कहां पे चलती है, थ्योरी थ्योरी आपकी चलती है एप्लीकेशन पे। कहां पे, एप्लीकेशन पे चलती है। थ्योरी उन बच्चों को मिलती है जो क्या करते हैं, जो भाई बैच लेते हैं। क्या करते हैं, बैच परचेस करते हैं। ठीक है भाई, जो क्या करते हैं, बैच करते हैं। ठीक है भाई, परचेस। वहां पे क्या करवाते हैं, थ्योरी करवाते हैं पूरी की पूरी। यहाँ पे क्या चलती है, प्रैक्टिस चलती है। ठीक है, यहाँ पे क्या चलती है, प्रैक्टिस चलती है। चलो स्टार्ट करते हैं।
ये आज का आपका पहला क्वेश्चन हो जाएगा। ये आज का आपका क्या हो जाएगा? पहला क्वेश्चन हो जाएगा, मतलब सॉरी तीसरा क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है भाई। तो क्वेश्चन तीसरा हो या चौथा हो, आपको क्या करना है? क्वेश्चन करना है। इसका आप लोग क्या करेंगे? आंसर करेंगे। आंसर कैसे करना है? जैसे क्वेश्चन नंबर तीन है, इसको आपने पढ़ा और आपको लगता है कि इसका आंसर ए सही है, तो आपको आपने तीन का ए आंसर दिया। यदि आपको लगता है कि इसका बी सही है तो आपने तीन का क्या दिया? बी आंसर दिया। यदि आपको लगता है कि सी आंसर सही है तो आपने तीन का सी आंसर दिया। और यदि आपको लगता है कि डी आंसर सही है तो आपने तीन का क्या दिया? डी आंसर दे दिया। इस प्रकार से आपको क्या करना है? आंसर करना है। इस प्रकार से आपको क्या करना है भाई? आंसर करना है हर एक क्वेश्चन का। चलो तो कर दो आप लोग। हाइड्रोजन, हीलियम और अन्य अनियमित गैसों के बीच धूल के बादलों को क्या कहा जाता है? धूल के बादल जो होते हैं ना, धूल के बादल आपने देखा होगा, हीलियम गैस वगैरह बहुत सारी चीज, चीजें होती हैं, और वहीं पे जो धुंध होता है, जो धूल के बादल होते हैं, उनको क्या कहा जाता है, ये हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो जल्दी से आप लोग क्या कर दो, इसका आंसर कर दो। जल्दी से आप लोग क्या कर देंगे भाई, इसका आंसर कर देंगे, ठीक है भाई सभी लोग। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से आप लोग क्या कर लो, एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जो भी क्या है नए कैंडिडेट है वो क्या करेंगे भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। क्लियर है भाई, समझ रहे हैं आप लोग बात को, ठीक है। चलो जी, तो देखो हम आपको बताते हैं, 1755 में, कब? 1755 में एक व्यक्ति थे जिसका नाम था Immanuel Kant. Immanuel Kant, Immanuel Kant, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था इमैनुअल कांट। इन्होंने किसके बारे में बताया था? इन्होंने पृथ्वी के बारे में बताया था। किसके? पृथ्वी के बारे में बताया था। और जब पृथ्वी के बारे में इन्होंने क्या करी थी, पहली अवधारणा दी थी। उस अवधारणा का नाम क्या रखा था? नेबुला रखा था। क्या रखा था? नेबुला रखा था। तो आप लोग जानते हैं कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी पे सारी चीजें हैं, सभी प्रकार की गैसें हैं, कोहरा है, धुंध है, धूल है, सब कुछ है। तो जब इन्होंने उसकी पहली अवधारणा दी तो इन्होंने क्या नाम रखा था उसका? नेबुला रखा था। और ये नेबुला क्या कहलाता है? ये जो कोहरे के जो धुंध वगैरह, धूल के जो कण होते हैं, वो गुच्छे के गुच्छे आपके बने रहते हैं, आपने देखा होगा, जो आपके गर्मियों में भी हमें दिखाई देते हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? उनको हम लोग नेबुला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेबुला बोलते हैं। तो आंसर क्या लगाओगे आप लोग? बी लगा दोगे। क्या लगा दोगे? B is the right answer of this question. Clear है भाई, समझ रहे हैं आप लोग बात को? हाँ जी, हर एक क्वेश्चन का आपको क्या करना है, बहुत अच्छे से आंसर करना है। ये देखो क्वेश्चन नंबर दो कर दो आप लोग। स्वच्छ भारत मिशन अभियान किस लिए था? स्वच्छ भारत मिशन अभियान किस लिए था, ये आपको बताना है, जल्दी से आप लोग बताओ। तो ये मशहूर हस्तियों से सड़क की सफाई करवाने के लिए था, या आपका स्वच्छ भारत उपकरण लगाने और राजस्व अर्जित करने के लिए था, या फिर आपका अवशिष्ट पदार्थों का निपटान करने के लिए था, या फिर भारत को स्वच्छ बनाने के लिए था, भारत को स्वच्छ और स्वस्थ बनाने के लिए था।
आपका आंसर सही क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? D. D is the right answer of this question. क्या आ जाएगा? डी। यानी जो आपका स्वस्थ भारत मिशन है वो किसके लिए चलाया गया था? वो भारत को स्वच्छ और स्वस्थ बनाने के लिए चलाया गया था। ठीक है भाई। नेक्स्ट, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। तो बताओ भाई इंटरपोल, आप लोग जानते हैं इंटरपोल क्या है? हमारा एक इंटरनेशनल आपराधिक संगठन है, ये अपराधियों को देखता है। इसकी स्थापना हुई थी 7 सितंबर को। कब? 7 सितंबर 1923 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? लियोन में है। कहाँ पे है? लियोन, यानी कहाँ पे पड़ता है आपका? फ्रांस में पड़ता है। जो लियोन है ये कहाँ पे पड़ता है? ये आप कहोगे भाई फ्रांस में पड़ता है। कहाँ पे पड़ता है? फ्रांस में पड़ता है। तो आंसर क्या आ जाएगा? लियोन आ जाएगा। क्या आ जाएगा? Lyon is the right answer of this question. Paris कहाँ पे पड़ता है? ये भी आपका फ्रांस में पड़ता है। कहाँ पे? फ्रांस में पड़ता है। और फ्रांस की राजधानी क्या हो जाएगी? फ्रांस की राजधानी हो जाएगी पेरिस हो जाएगी। और पेरिस में किसका? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है। किसका है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है। नोट करते जाएंगे आप लोग, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये देखो क्वेश्चन नंबर कितना प्यारा पूछा गया है। भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील निम्नलिखित में से कौन सी है? भारत में मीठे पानी की झील निम्नलिखित में से कौन सी है ये आपको बताना है। बताओ भाई, भारत में मीठे पानी की झील निम्नलिखित में से कौन सी है? तो आप कहोगे जो चिल्का झील है ये तो क्या है? खारे पानी की झील है। ये चिल्का झील है ये तो क्या है भाई? खारे पानी की झील है, है ना। जो चिल्का झील है ये क्या है? खारे पानी की झील है, है ना। नोट कर लो भाई। और ये कहाँ पे है चिल्का झील? ये उड़ीसा में है। कहाँ पे है? ये आपकी उड़ीसा में स्थित है, ठीक है भाई। जो डल झील है ये कहाँ पे है? ये आपका जम्मू एंड कश्मीर में है। कहाँ पे है? जम्मू एंड कश्मीर में है। जो बुलर झील है ये भी आपकी जम्मू एंड कश्मीर में है। तो जो बुलर झील है ये क्या है? आपकी मीठे पानी की झील हो जाएगी। आंसर क्या लगा दोगे? सी लगा दोगे, ठीक है। जो पुष्कर झील है ये कहाँ पे है? ये आपकी राजस्थान में है। ये कहाँ पे है? राजस्थान में है, ठीक है भाई। ये भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो। और आप लोग जानते हैं कि राजस्थान की जो खारे पानी की झील है, राजस्थान की जो खारे पानी की झील है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं सांभर झील। क्या बोलते हैं? सांभर। तो क्वेश्चन पूछा जाए सांभर झील कैसी पानी की झील है? खारे पानी की झील है। और ये कहाँ पे है? ये जयपुर में स्थित है। राजस्थान के कहाँ पे है? जयपुर में स्थित है, जिसको हम लोग पिंक शहर के नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग पिंक शहर के नाम से जानते हैं। ये भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो भाई, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्या लगाओगे आंसर? आंसर लगाओगे भाई C. C is the right answer of this question. बहुत बढ़िया। चलो जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, ये देखो, अब ये आपका जम्मू कश्मीर के बारे में दिया गया है। क्वेश्चन पूछा जाए कि जम्मू कश्मीर के राज्यपाल कौन है, तो मनोज सिन्हा। यहाँ पे राज पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है, यहाँ पे हीरापुर वन्यजीव अभ्यारण्य है, यहाँ पे गुलमर्ग वन्यजीव अभ्यारण्य है, दचीग्राम नेशनल पार्क है, और यहाँ पे क्या है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है। ये आपके जम्मू कश्मीर के लिए क्या है, बहुत ज्यादा फेमस है। बकाया जो जम्मू कश्मीर है ये हमारा क्या है, एक यूटी है, और इसको यूटी का दर्जा दिया गया था इकतीस अक्टूबर को। कब? इकतीस अक्टूबर दो में इसको यूटी का दर्जा दिया गया था, ये भी आप नोट कर लो। जम्मू कश्मीर से संबंधित कौन कौन से आर्टिकल थे? तो आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35 ए, ये किससे संबंधित थे? जम्मू कश्मीर से संबंधित थे, जिनको कब समाप्त किया गया था? पाँच अगस्त में। कब? पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस में इसको क्या किया गया था? इनको समाप्त किया गया था। ठीक है भाई, समझ गए आप लोग बात को? बिल्कुल सही। जो भी पॉइंट आपको ना आ रहे हो उनको आप लोग क्या करते जाएं, नोट करते जाएं। बकाया जो पॉइंट आपको याद है उनकी तो बात ही अलग है। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किस वर्ष किया गया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किस वर्ष किया गया था ये आपको बताना है। तो सत्रह सौ सत्तावन में क्या हुआ था आप लोग जानते हैं कि प्लासी का युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? प्लासी का युद्ध हुआ था। सत्रह सौ सत्तावन में क्या हुआ था भाई? तो आप कहोगे सत्रह सौ सत्तावन में भाई प्लासी का युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में भाई प्लासी का युद्ध हुआ था। आप लोग जानते हैं कब हुआ था? तेईस जून को हुआ था। कब हुआ था? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था, जिसमें अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जिसमें अंग्रेजों का नेतृत्व किया था किसने? रॉबर्ट क्लाइव ने। किसने? रॉबर्ट क्लाइव ने। रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। और बंगाल, ये बंगाल की सेना के मध्य हुआ था। तो बंगाल के जो राजा थे वो कौन थे? सिराजुद्दौला, जिनकी मृत्यु हो गई थी। सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला की मृत्यु हो गई थी। ये तो बात अलग हो जाएगी। अठारह सौ इक्यासी या आप कहोगे अठारह सौ पिचासी, तो आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। अठारह सौ पिचासी में क्या हुई थी? कांग्रेस की स्थापना की गई थी। कहां पे की गई थी? तो आप कहोगे बंबई में की गई थी। कहां पे? बंबई में की गई थी। बंबई के गवालिया टैंक के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में की गई थी। कहां पे? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में इसकी स्थापना की गई थी। और जब इसकी स्थापना की गई थी तो टोटल कितने लोग थे? टोटल बहत्तर लोग थे। और इन बहत्तर लोगों में सबसे बूढ़ा व्यक्ति कौन था? डब्ल्यू सी बनर्जी था। कौन था? डब्ल्यू सी बनर्जी। सबसे बूढ़ा व्यक्ति था डब्ल्यू सी बनर्जी। और डब्ल्यू सी बनर्जी को कांग्रेस का पहले अध्यक्ष बनाया गया था। कौन सा? पहला अध्यक्ष बनाया गया था। यह भी आपको क्या करना है? नोट करना है। लेकिन दूसरा अध्यक्ष कौन बना था? दूसरा, तो दूसरा अध्यक्ष बनाया गया था किसको? दादा भाई नौरोजी को। दादा भाई नौरोजी को, दादा भाई नौरोजी को, दादा भाई नौरोजी को हम लोग क्या बोलते हैं? दादा भाई नौरोजी को हम लोग भारत का ग्रांड ओल्ड मैन बोलते हैं। और जो कांग्रेस शब्द है, ये जो कांग्रेस शब्द है ये क्या है? अमेरिका की संसद का नाम है। ये अमेरिका की, ये अमेरिका की क्या हो जाएगा? संसद का नाम हो जाएगा। और ये कांग्रेस शब्द भारत में कौन लाया था? तो दादा भाई नौरोजी लाए थे। कौन लाए थे? दादा भाई नौरोजी लाए थे। क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कांग्रेस शब्द है इसको भारत में कौन लाया था? तो इसको दादा भाई नौरोजी लाए थे। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक कर दो, एक बार सभी लोग सेशन को क्या कर देंगे? लाइक कर देंगे। आंसर क्या लगाओगे आप लोग? भाई डी लगाओगे। नेक्स्ट, जीएसएम का पूरा नाम क्या है? जीएसएम का पूरा नाम क्या है? ग्रांड सिस्टम फॉर मोबिलिटी या ग्रेट सिस्टम फॉर मोबाइल या जियोग्राफिकल सिस्टम फॉर मोबिलिटी या फिर global system for mobile communication. तो आंसर क्या लगाओगे? आंसर लगाओगे भाई डी। क्या लगाओगे? D is the right answer of this question. Answer क्या आ जाएगा? डी। यानी इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबिलिटी। ठीक है भाई, समझ गए आप लोग बात को। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जो जीएसएम की जो सुविधा है, जो जीएसएम की जो सुविधा है ये कब शुरू की गई थी? तो आप कहोगे जो जीएसएम की सुविधा है इसको उन्नीस सौ इक्यानवे में इसको शुरू किया गया था। और ये क्या होता है, एक मोबाइल कम्युनिकेशन होता है, ये आपका एक टेलीफोन कम्युनिकेशन होता है। ठीक है भाई, समझ गए आप लोग बात को, बहुत बढ़िया। तो आंसर क्या लगा दोगे इसका? डी लगा दोगे। क्या लगा दोगे? D is the right answer of this question. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, जिसका भी आंसर डी आ रहा है मजा आ गया। नेक्स्ट, किस व्यक्ति को बादशाह खान के नाम से जाना जाता है? किस व्यक्ति को बादशाह खान के नाम से जाना जाता है? तो ये वो व्यक्ति हो जाएंगे जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, बादशाह खान के नाम से जानते हैं। इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हीं को हम लोग सीमांत गांधी बोलते हैं, सीमांत गांधी। इन्हीं से हम लोग सीमांत गांधी बोलते हैं। इन्हीं से हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हीं से हम लोग सरहद गांधी बोलते हैं, सरहद। इन्हीं से हम लोग सरहद गांधी बोलते हैं। इन्हीं से हम लोग क्या बोलते हैं, बच्चा खान बोलते हैं, बच्चा खान बोलते हैं, है ना। इन्हीं से हम लोग बच्चा खान बोलते हैं। और इन्हीं से फक ए अफगान कहा जाता है, फक ए अफगान कहा जाता है। इन्हीं से क्या कहा जाता है, फक ए अफगान कहा जाता है। तो इन सभी पॉइंटों को आप लोग नोट कर लो। और ये कहाँ के थे, ये पाकिस्तान के थे। कहाँ के थे, पाकिस्तान के थे, ये भी आप नोट कर लो। और इन्होंने क्या किया था, इन्होंने 1930 में क्या चलाया था, लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था। कौन सा, लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था, लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था। ठीक है भाई, इन्होंने 1930 में क्या चलाया था, लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था। और इन्हीं को उन्नीस सौ सतासी में भाई नोबेल प्राइज भी दिया गया था, नोबल सॉरी नोबल नहीं, भारत रत्न भी दिया गया था, भारत रत्न, भारत रत्न भी दिया गया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि वह कौन सा विदेशी है, वह कौन सा पहला विदेशी है जिसको भारत रत्न दिया गया था, तो वो यही है। और इनका नाम हो जाएगा खान अब्दुल गफ्फार खान। इनका क्या नाम हो जाएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्होंने गांधी से क्या कहा था, इन्होंने गांधी से कहा था बाबा मलंग। क्या कहा था, बाबा मलंग कहा था। ठीक है भाई, तो क्वेश्चन पूछा जाए कि गांधी जी से बाबा मलंग किसके द्वारा कहा गया था, तो आप कहोगे गांधी जी से बाबा मलंग कहा था किसने, खान अब्दुल गफ्फार खान ने कहा था। किसने, खान अब्दुल गफ्फार खान ने कहा था। क्लियर है? आंसर क्या लगा दोगे, डी लगा दोगे। D is the right answer of this question. क्या लगाओगे, डी लगाओगे। ठीक है भाई, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब ये देखो, जैसे कि आपने देखा कि बादशाह खान किसको कहा जाता है, खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है। तो उसी प्रकार से लोकमान्य किसको कहा जाता है, बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है, नोट कर लो। लोकनायक किसको कहा जाता है, जयप्रकाश नारायण को कहा जाता है। और क्योधा वृद्ध महापुरुष किसको कहा जाता है, तो दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। ठीक है भाई, लोह पुरुष किसको कहा जाता है, तो वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। शांति पुरुष लाल बहादुर शास्त्री को, युग पुरुष महात्मा गांधी को, बापू भी महात्मा गांधी को, राष्ट्रपिता भी महात्मा गांधी को, पंजाब केसरी लाला लाजपत राय को, देशरत्न राजेंद्र प्रसाद को, देशबंधु चितरंजन दास को, और आपका गुरुदेव किसको कहा जाता है, तो रविन्द्रनाथ टैगोर को। और नेताजी किसको कहा जाता है, सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है। वहीं पर बात करें भारत की कोकिला किसको कहा जाता है, सरोजनी नायडू को कहा जाता है। किसको, सरोजनी नायडू को कहा जाता है। नोट कर लो आप लोग।
इन सभी पॉइंटों को लो। मानव जैसी प्रजातियों जैसे बंदर, बानर, बनमानुस आदि के व्यवहार के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मतलब आपने देखा होगा कि जो मनुष्य था, जो क्या था, मनुष्य था, मनुष्य, आप लोग जानते हैं मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? होमोसेपियंस होता है। क्या होता है? होमोसेपियंस होता है, ठीक है भाई। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? होमोसेपियंस होता है। तो ये माना गया है कि जो मनुष्य था, मनुष्य के जो पूर्वज हैं वो कौन है? बंदर थे। वो कौन थे? बंदर थे, ये माना गया है। तो क्या वाकई में हम लोग बंदर थे? ये देखो, ये बंदर है आपका, ये फिर उससे बड़ा हो गया, फिर ये उससे बड़ा हो गया, फिर ये उससे बड़ा हो गया, फिर ये चड्डी पहनना सीख गया भाई साहब, है ना, कच्छी, ये कच्छी पहनना भी सीख गया, है ना। तो फिर ये भाई साहब देखो शर्ट टाई, वो भाई साहब बैग लेके भाई साहब ऑफिस जाना सीख गया। तो कहीं ना कहीं क्या वास्तव में हम लोग पहले बंदर थे? यस, हम लोग पहले क्या थे? बंदर थे, है ना। हम लोग क्या थे भाई? बंदर थे। क्लियर है भाई। अब बात ये आती है कि आखिर जब हम मनुष्यों का अध्ययन करते हैं कि मनुष्य पहले क्या था क्या नहीं था, मनुष्य पहले क्या था क्या नहीं था, जब इस, जब हम इस चीज का अध्ययन करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है आपका प्राइमेटोलॉजी। उसको प्राइमेटोलॉजी भाई साहब, प्राइमेटोलॉजी भी बोलते हैं उसको, ठीक है, उसको प्राइमेटोलॉजी बोला जाता है। क्या है, ऐप में पीडीएफ नहीं मिल रही है? अरे ऐप में ही मिलेगी दादा, ऐप में ही मिलेगी पीडीएफ। चलो भाई, अरे मतलब कच्छी कच्छा कपड़े पहनना सीख गया, ठीक है भाई। तो आंसर क्या लगा देंगे? आंसर लगा देंगे भाई आप लोग बी लगा देंगे। क्या लगा देंगे? B is the right answer of this question, ठीक है भाई, समझ गए। आंसर क्या लगाएंगे? जब हम मनुष्य के बारे में अध्ययन करेंगे, जब हम बानरों के साथ मनुष्य का अध्ययन करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे? प्राइमेटोलॉजी कहेंगे। क्या कहेंगे? प्राइमेटोलॉजी कहेंगे, ठीक है, नोट कर लो। आगे बढ़ते हैं। उसी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि शैवालों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो फाइकोलॉजी कहा जाता है। पुष्पों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो एंथोलॉजी कहा जाता है। फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है। ऊतकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? हिस्टोलॉजी कहा जाता है। इन सभी को आप लोग क्या कर लेंगे? नोट कर लेंगे। नेक्स्ट, हवा से नमी के अवशोषण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हवा से नमी के अवशोषण की प्रक्रिया क्या कहलाती है, ये आपको बताना है, है ना। एक बार सभी लोग भाई सेशन को लाइक कर दो, एक बार सभी लोग, मजा आ जाए ताकि हमारे साथ ज्यादा से ज्यादा बच्चे जुड़ सकें और सारी चीजों को बहुत अच्छे से समझ सकें। आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे आपके हर प्रकार के क्वेश्चन होते हैं, चाहे वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मतलब ऑल सब्जेक्ट के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है भाई। तो हवा से नमी के अवशोषण की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? तो डेल क्लेवेंसन्स, क्या बोलते हैं? डेल क्लेवेंसन्स बोलते हैं। आंसर क्या लगाओगे भाई? डायरेक्ट डी लगाओगे। क्या लगाओगे? D is the right answer of this question. ये प्रक्रिया ही होती है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। ये देखो, दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना कब की गई थी? दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना की गई थी। और जो दादा साहब थे, आप लोग जानते हैं जो दादा साहेब थे, जो दादा साहेब थे वो क्या थे? एक फिल्म निर्माता थे। और इन्होंने उन्नीस सौ तेरह में कौन सी फिल्म बनाई थी? तो आप कहोगे राजा हरिश्चंद्र बनाई थी। ठीक है भाई। फिर आप लोग जानते हैं कि जो भारत है, जो भारत है, भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा फिल्म का जो आपका अवार्ड है वो कौन सा है? तो दादा साहब खेल रत्न पुरस्कार है, खेल पुरस्कार है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि दो हज़ार बाईस का दादा साहब किसको दिया गया है? दो हज़ार बाईस का दादा साहब खेल रत्न पुरस्कार किसको दिया गया है? या कुछ खेल रत्न नहीं यार, फिल्म का पुरस्कार, सॉरी, ये सबसे बड़ा फिल्म पुरस्कार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फिल्म पुरस्कार हो जाएगा। ये सबसे बड़ा क्या हो जाएगा? फिल्म पुरस्कार हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया था? तो देविका रानी को दिया गया था। किसको? देविका रानी को दिया गया था। नोट कर लो, जो देविका रानी थी ये एक ऐसी महिला थी जिसको पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। इसको भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो। अब दो हज़ार बाईस का जो फिल्म पुरस्कार है ये किस किस को दिया गया है, नोट करेंगे। तो फिल्म ऑफ द ईयर किसको दिया गया है? पुष्पा द राइज को दिया गया है। नोट कर लो, फिल्म ऑफ द ईयर किसको दिया गया है? पुष्पा द राइज को दिया गया है। ठीक है भाई। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अभिनेता का अवार्ड किसको दिया गया है? तो रणवीर सिंह को दिया गया है। रणवीर सिंह, है ना। जो सर्वश्रेष्ठ जो अभिनेता है इनका अवार्ड किसको दिया गया है? दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको दिया गया है? तो आप कहोगे रणवीर सिंह को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसको दिया गया है? तो कृष्णी सेनन को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया है? तो भाई शेरशाह को दिया गया है। और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको दिया गया है? तो केन घोष को दिया गया है। यहाँ पे film of the year Pushpa है और सबसे अच्छी फिल्म क्या है? शेरशाह है। Film of the year Pushpa है और सबसे अच्छी फिल्म शेरशाह है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आंसर क्या लगाओगे लगाओगे भाई? आंसर लगाओगे सी। उन्नीस सौ बावन में क्या हुआ था? उन्नीस सौ बावन में कलिंग पुरस्कार की स्थापना हुई थी। किसकी? कलिंग। कलिंग पुरस्कार की स्थापना हुई थी, जो कि कौन देता है? यूनेस्को देती है। कौन देता है? यूनेस्को देती है। और वो भी किसके? विज्ञान के क्षेत्र में देती है। किसके? विज्ञान के क्षेत्र में देती है। नोट कर लो आप लोग। उन्नीस सौ उनतीस में क्या हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में आप लोग जानते हैं कि ऑस्कर पुरस्कार की स्थापना हुई थी। किसकी? ऑस्कर। ऑस्कर अवार्ड की स्थापना हुई थी। इसको भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो। ठीक है भाई। उन्नीस सौ उनतीस में ऑस्कर अवार्ड की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। बहुत बढ़िया। चलो जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ऐसे कौन से व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में दो बार काम किया है? दो बार काम किया है, तो ये वो व्यक्ति हो जाएंगे। इनको पहली बार, इनको पहली बार कार्यवाहक के रूप में कब बनाया गया था? उन्नीस सौ चौसठ में बनाया गया था। और दूसरी बार, दूसरी बार कार्यवाहक के रूप में इनको प्रधानमंत्री का कब बनाया गया था? उन्नीस सौ छियासठ में बनाया गया था। तो इनका नाम क्या हो जाएगा? गुलजारी लाल नंदा। इनका क्या नाम हो जाएगा? गुलजारी लाल नंदा हो जाएगा। ठीक है भाई।
<clears throat> इनका नाम क्या हो जाएगा? गुलजारी लाल नंदा हो जाएगा। नोट कर लो आप लोग, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, है ना, नोट करते जाएंगे आप लोग। नेक्स्ट, ये देखो, ये हमारे भारत के प्रधानमंत्री हो जाएंगे और ये क्या हो जाएंगे? गुलजारी लाल नंदा हो जाएंगे, जो कि 27 मई 1964 से लेके 9 जून 1964 तक रहे थे। पहली बार, पहली बार 27 मई 1964 से लेके 9 जून 1964 तक रहे थे। और दूसरी बार, दूसरी बार कब से कब तक रहे थे? तो आप कहोगे दूसरी बार 11 जनवरी से लेकर 24 जनवरी तक रहे थे, 11 जनवरी से 24 जनवरी तक, तो कोई ज्यादा नहीं, ठीक है भाई। ये हो जाएंगे गुलजारी लाल नंदा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। और ये भाई साहब, अरे दादा दादा दादा, है ना। नेक्स्ट, भारत में पहला बैंक कौन सा था? भारत में पहला बैंक कौन सा था ये आपको बताना है। तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या बैंक ऑफ हिंदुस्तान या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो देखो जो आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? आरबीआई बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आरबीआई बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई? आरबीआई बोलते हैं। बात आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। और ये हमारे भारत का सबसे बड़ा बैंक है और इसकी स्थापना हुई थी कब? 1935 में इसकी स्थापना की गई थी। हमने इसके बारे में कई बार आपको बताया है। Bank of Hindustan, bank of Hindustan की स्थापना हुई थी कब? 1770 में हुई थी। और इसकी स्थापना कहाँ पे की गई थी? भारत में की गई थी। कहाँ पे की गई थी? भारत में ही की गई थी। और ये भारत का क्या हो जाएगा? सबसे पुराना बैंक हो जाएगा। ये भारत का क्या हो जाएगा? सबसे पुराना बैंक हो जाएगा। ठीक है भाई। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसका पुराना नाम क्या था? Imperial bank of India. Imperial, imperial, इसका पुराना नाम क्या था? Imperial bank of India. और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी कब? 2021 में, सॉरी 1921 में। 1921 में क्या बना था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना था। फिर इस इंपीरियल बैंक का विलय किसमें कर दिया गया था? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। और ये कब किया गया था? एक जुलाई, एक जुलाई 1955 में, एक जुलाई 1955 में स्टेट बैंक यानी एसबीआई में इसका विलय कर दिया गया था। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पुराना नाम क्या था? तो आप कहोगे इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है भाई, आंसर क्या आ जाएगा आपका? बी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? B is the right answer of this question. क्या आ जाएगा? B is the right answer of this question. Question पूछा जाएगा कि पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना कब हुई थी? पंजाब, पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो आप कहोगे पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई थी कब? अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इलाहाबाद, इलाहाबाद बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1865 में हुई थी। और क्वेश्चन पूछा जाए इलाहाबाद हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो 1866 में। इलाहाबाद हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी? 1866 में इलाहाबाद हाईकोर्ट की स्थापना की गई थी। ये भी आप लोग नोट कर लो भाई। यूपीएसआई खुशबू तिवारी बहुत बढ़िया, आस्था पांडे, डेविड बॉय बहुत बढ़िया, है ना। आंसर क्या लगाओगे? बी लगाओगे। नेक्स्ट, ये देखो निम्नलिखित में से, अच्छा इसका आपको यदि पीडीएफ चाहिए, इसका आपको यदि क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मुझे मेल करना पड़ेगा exampur अठासी at the rate Gmail dot com, exampur अठासी at the rate Gmail dot com मुझे मेल करना पड़ेगा आपको, है ना। तो आप लोग, अ, ग्रुप से जुड़ जाओगे।
निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडलीफ की आवर्त सारणी में ई का एल्यूमिनियम की जगह लेता है? ई का एल्यूमिनियम की जगह लेता है, तो टाइटेनियम या जर्मेनियम या स्कैंडियम या फिर गैलियम। तो आंसर क्या आ जाएगा? Gallium. Gallium is the right answer of this question. और आप लोग जानते हैं ये हमारा क्या हो जाएगा? सेमीकंडक्टर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सेमीकंडक्टर हो जाएगा। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे अच्छा सेमीकंडक्टर कौन सा है, तो आप कहोगे सिलिकॉन है। सबसे अच्छा सेमीकंडक्टर कौन है? सिलिकॉन है। ठीक है भाई, नेक्स्ट, ये हमारी आवर्त सारणी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। किसी दर्पण की गोलीय सतह के केंद्र को क्या कहा जाता है? किसी दर्पण की गोलीय सतह के केंद्र को क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। हमने माना कि हमारा कोई ये दर्पण है, ये दर्पण है, ठीक है भाई, ये हमारे क्या हो गई? दर्पण हो गई। तो दर्पण का गोलीय सतह का केंद्र, तो गोलीय सतह ये हो गई, और इस गोलीय सतह का केंद्र क्या माना जाएगा? ये माना जाएगा जिसको हम लोग पोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पी बोलते हैं, यानी ध्रुव बोलते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा भाई आपका बी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? B is the right answer of this question. और ये आपकी क्या हो जाएगी? ये फोकस हो जाएगी। ये क्या हो जाएगी? फोकस दूरी हो जाएगी। ठीक है भाई, ये फोकस पॉइंट हो जाएगा। इसको हम लोग बोलेंगे वक्रता केंद्र। क्या बोलेंगे? वक्रता केंद्र बोलेंगे। और ये जो रेखा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मुखाक्ष बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मुख अक्ष बोलते हैं। ठीक है, नोट कर लो। इसका आंसर क्या आ जाएगा? इसका आंसर बी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? बी। सी नहीं आएगा, बी आएगा। क्या आएगा? सी, सी नहीं आएगा, बी आएगा। नेक्स्ट, ये देखो, प्रकाश की गति अधिकतम निम्नलिखित में से किस माध्यम में होती है? प्रकाश की गति निम्नलिखित में से किस माध्यम में होती है, ये आपको बताना है। तो बताओ भाई, प्रकाश की गति निम्नलिखित में से किस माध्यम में अधिक होती है? तो निर्वात में या हवा में, वायु में प्रकाश की गति कितनी होती है? तो three into ten to the power eight metre per second वायु में भाई क्या होती है? प्रकाश की गति होती है। कांच में प्रकाश की गति कितनी होती है? तो आप कहोगे two into ten to the power eight metre per second कांच में होती है प्रकाश की चाल। लेकिन पानी में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो two point two five into ten to the power eight metre per second, ये किसमें होती है? पानी में प्रकाश की चाल होती है। ठीक है भाई, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो प्रकाश है वो पानी की कितनी गहराई तक जा सकता है? गहराई तक जो प्रकाश है वो पानी की कितनी गहराई तक जा सकता है? तो आप कहोगे 400 मीटर गहराई तक पानी के अंदर जा सकता है प्रकाश। और जो प्रकाश है वो कांच के, वो प्रकाश जो है वो कांच के कितनी गहराई तक जा सकता है? तो आप कहोगे 400 मीटर तक। 400 मीटर गहराई तक क्या जा सकता है? प्रकाश कांच के अंदर जा सकता है। ये भी आपको क्या करना है? नोट करना है। ठीक है भाई, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये जो प्रकाश है, ये जो प्रकाश है इसकी सबसे ज्यादा अधिकतम चाल किसमें होती है? तो आप कहोगे निर्वात में होती है। किसमें होती है? निर्वात में होती है। आंसर क्या लगा दोगे? ए लगा दोगे। क्या लगा दोगे? ए लगा दोगे। फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये जो प्रकाश है, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? तरंग दैर्ध्य कितना होता है? दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य कितना होता है? तो आप कहोगे भाई इसका तरंग दैर्ध्य होता है उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉन्ग से लेकर आपका 78, अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन्ग। अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन्ग क्या होता है? इसका तरंगदैर्ध्य होता है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है भाई। और जो प्रकाश है, ये जो प्रकाश है ये धरती पर कब आता है? धरती पर, धरती पर आने में कितना समय लगता है? समय, धरती पर आने में समय इसमें कितना लगता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो सूर्य का प्रकाश है, जो सूर्य का प्रकाश है वो धरती तक आने में कितना समय लगता है? तो आप कहोगे 500 सेकंड, 500 सेकंड, या आप कहोगे 8 मिनट 16 सेकंड, 16 सेकंड, या आप कहोगे 8 मिनट 18 सेकंड, या आप कहोगे 8 मिनट 20 सेकंड। तो हम कहेंगे ये सभी सही हैं, हम कहेंगे ये सभी क्या है, सही है। यानी जो प्रकाश होता है, प्रकाश को धरती तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है? तो 500 सेकंड, आठ, आठ मिनट 16 सेकंड, 8 मिनट 20 सेकंड, 8 मिनट 18 सेकंड, ये क्या है, सभी सही है भाई। इनको आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो। आंसर क्या लगाओगे, ए लगाओगे, ठीक है। नेक्स्ट, ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने रॉलेट अधिनियम कब पारित किया था? इस अधिनियम में बिना मुकदमे के राजनीतिक नजरबंदी की अनुमति दी गई थी। बिल्कुल सही बात है। यानी जब ये आपका रॉलेट एक्ट आया था, जब ये रॉलेट अधिनियम आया था, तो इसमें ये कहा गया था कि भारतीयों को पकड़ा जाए, भारतीयों को मारा जाए, भारतीयों को बगैर बताए भाई साहब पकड़ के और जहां मर्जी वहां पे मारा जाए, दे लठ दे लठ चिपकाए जाए भाई साहब, ऐसे इसमें कानून थे। और भारतीयों को बगैर बताए पकड़ के जेल में डाल दो भाई साहब। भारतीयों पर सिर्फ संदेह होने पर, भारतीयों पर सिर्फ संदेह होने पर उनको पकड़ लिया जाए और लठ मारे जाए उनमें, मतलब उन्हें पिटाई करी जाए उनकी। ऐसे इसमें क्या थे, कानून थे भाई साहब, ठीक है। तो ये, ये जो कानून है ये कब आया था? ये आया था 1919 में आया था। और ये किस, ये, ये इसको क्या कहा गया था? इसको काला कानून कहा गया था, काला कानून नाम दिया गया था, काला कानून कहा गया था। इसको बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील वाला कानून कहा गया था, बिना अपील वाला कानून कहा गया था, बिना अपील वाला कानून कहा गया था, बिना दलील वाला कानून कहा गया था, बिना दलील वाला भी कानून कहा गया था। ये भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो, ठीक है भाई। इसको किसकी अध्यक्षता में भेजा गया था? तो सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में भेजा गया था। सर सिडनी, सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में भेजा गया था भारत, ठीक है भाई। ये भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो, ठीक है। और फिर इसी का विरोध करने के लिए हमने क्या किया था भाई, तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल 1919 में, तेरह अप्रैल 1919 में अमृतसर के जलियांवाला बाग में, किसमें, जलियांवाला, जलियांवाला बाग में हमने क्या किया था भाई साहब, जलिया, जलियांवाला बाग में हमने क्या किया था, एक अपनी योजना बनाने के लिए वहां पे इकट्ठे हुए। लेकिन इस दिन क्या हो जाता है, जलियांवाला बाग हत्याकांड हो जाता है वैसाखी के दिन। किस दिन? वैसाखी के दिन, वैसाखी। तो आंसर क्या लगा दोगे इसका? आंसर लगा दोगे भाई बी। क्या लगा दोगे? B is the right answer of this question, ठीक है भाई। आज भी आप जलियांवाला बाग में जाओगे तो आप मतलब आपकी आंखों से आंसू आ जाएंगे।
सर मेरी बात सुन लो। हाँ बोलो भाई संजय जी। आज भी आप लोग जलियांवाला बाग में जाओगे तो आपकी आंखों से आंसू आ जाएंगे, आपको वही पूरा का पूरा सीन नजर आएगा कि मतलब जलियांवाला बाग में भी मतलब इस टाइप से भी घटना हुई थी। ठीक है भाई, बताओ भैया क्या पूछ रहे हैं आप? बहुत बढ़िया, mad boy Aastha, Sanjay sir ji R O R O U P S I दोनों में एक कौन सा बैच लूं, प्लीज बताइए। यार देखो हम बताएं, आर ओ ए आर ओ का आप बैच लेते हो तो भी बहुत अच्छी बात है, और यूपीएसआई का लेते हो तो भी बहुत अच्छी बात है। आर ओ ए आर ओ का लोगे तो उसमें ज़्यादा मैथ उतनी ज़्यादा टफ नहीं आती है, लेकिन आप जब यूपीएसआई का लोगे तो उसमें मैथ भी आएगी और उसमें सब कुछ आ जाएगा यूपीएसआई वाले में। ठीक है भाई, समझ रहे हैं ना? लेकिन यूपीएसआई वाले में पढ़ाया उसी लेवल का जाएगा, चाहे वो हिंदी हो या आपकी मतलब कोई भी सब्जेक्ट हो, हिस्ट्री पॉलिटी कुछ भी। बहुत बढ़िया, चलो जी, किसी का कमेंट ना देख पाए तो बाबा बुरा मत मानना, क्योंकि यहाँ पे कमेंट आपके जल्दी जल्दी पहुंच रहे हैं। ठीक है भाई, जल्दी जल्दी ऊपर पहुंच रहे हैं। सी सी I S F की क्लास पेड पर कब चलेगी भाई? दो जनवरी से स्टार्ट हो जाएगी। आप बैच ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया, बहुत सारा पूरा का पूरा बैच, मजा आ जाएगा भाई साहब। ठीक है, आंसर क्या लगाओगे भाई? बी लगाओगे। नेक्स्ट, ये देखो, आसमान की ओर फेंका गया पत्थर पृथ्वी की ओर वापस आ, क्यों आता है? किया गया कार्य इसे पृथ्वी की ओर खींचता है, या इन, केंद्र प्रसारी बल इसे पृथ्वी की पृथ्वी से दूर भेजता है, या एक बल होता है जो इसे भूमि की ओर खींचता है। वो कहता नहीं है तू चल मैं आया, भाई ये प्यार है, क्या है पृथ्वी का प्यार है कि भाई ये एक बल होता है, <laughs> एक प्यार होता है, एक मोहब्बत होती है, एक बल होता है जो क्या करता है, हर एक वस्तु को अपनी ओर खींचता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। क्या बोलते हैं? गुरुत्वाकर्षण बल बोलते हैं। तो आंसर क्या लगा दोगे? सी लगा दोगे। यानी पृथ्वी पे, पृथ्वी, पृथ्वी में क्या पाया जाता है? गुरुत्वाकर्षण बल पाया जाता है, जिस कर, जिस, जिस बल के कारण पृथ्वी हर एक वस्तु को अपनी ओर क्या करती है, खींच लेती है। ठीक है भाई, आंसर क्या लगाओगे? सी लगाओगे। नेक्स्ट, नाभिकीय संलयन प्रक्रिया स्वचालित रूप से किस में होती है? नाभिकीय संलयन प्रक्रिया स्वचालित रूप से किस में होती है? तो धरती के कोड में या सूर्य में? आंसर क्या लगा दोगे? बी लगा दोगे। और नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया के कारण सूर्य में क्या बनती है? ऊष्मा बनती है। क्या बनती है? ऊष्मा बनती है, या इसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं? ऊर्जा बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? ऊर्जा बोल सकते हैं। और इन दोनों का मात्रक क्या होता है? कैलोरी होता है। क्या होता है? कैलोरी होता है। ये भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो। ठीक है भाई, अब जो सूर्य होता है इसमें जो ऊर्जा बनती है वो किसके कारण बनती है? नाभिकीय संलयन के कारण बनती है। और जो नाभिकीय संलयन है ये किस तत्वों में होती है? तो आप कहोगे ये होती है भाई हाइड्रोजन और प्लस हीलियम। जब ये दोनों तत्व आपस में क्रिया करते हैं तो उस क्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? नाभिकीय संलयन बोलते हैं। आंसर क्या लगाओगे भाई? बी लगा दोगे। फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप हमें ये बताओ कि जो सूर्य होता है, सूर्य होता है तो सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है, सतह का, या सूर्य की कोर का तापमान कितना होता है? तो आप कहोगे सूर्य की कोर का तापमान होता है 6000 डिग्री सेल्सियस। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सूर्य के केंद्र का तापमान कितना होता है, तो आप कहोगे 1.5 लाख, 1.5 लाख डिग्री सेल्सियस क्या होता है, सूर्य के केंद्र का तापमान होता है। ये भी आप लोग क्या कर लो, नोट कर लो, ठीक है भाई। सूर्य के केंद्र का तापमान कितना होता है तो 1.5 लाख होता है। आंसर इसका क्या लगाओगे, बी लगा दोगे, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, ये देखो, किसी आवेशित निकाय द्वारा, किसी आवेशित निकाय द्वारा किसी अन्य आवेशित निकाय पर लगाए गए बल को क्या कहा जाता है? किसी आवेशित निकाय द्वारा किसी अन्य आवेशित निकाय पर लगाए गए बल को क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। घर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, या अभिकेंद्रीय बल, या फिर क्या कहा जाता है विद्युत स्थैतिक बल, या फिर क्या कहा जाता है विद्युत स्थैतिक बल। सभी लोग बताओगे, बताएंगे भाई आप लोग इसका आंसर क्या आ जाएगा। तो किसी आवेशित निकाय पर, किसी आवेशित निकाय पर किसी अन्य आवेशित निकाय द्वारा लगाए गए बल को क्या कहा जाता है? विद्युत स्थैतिक बल कहते हैं। बोल क्या बोलते हैं भाई? विद्युत स्थैतिक बल बोलते हैं। आंसर क्या लगाओगे? डी लगाओगे इसका। बोल, बोलो क्या बोलते हो, आंसर क्या लगाओगे? D is the right answer of this question. Clear है? बहुत बढ़िया। <clears throat> चलो जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, ऑक्सीजन की क्षति होती है इसमें, या ऑक्सीजन का अवशोषण होता है, या ऑक्सीजन प्राप्त होती है, या ऊष्मा निकलती है। तो आप आंसर कहोगे ऊष्मा निकलती है। इसमें क्या होता है? ऊष्मा निकलती है। आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। क्योंकि एक तो होती है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया और एक होती है ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। एक क्या होती है? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होती है। तो जो ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होती है इसमें ऊष्मा क्या हो जाती है? अवशोषित हो जाती है। क्या हो जाती है? अवशोषित हो जाती है, ठीक है भाई। इसमें ऊष्मा अवशोषित हो जाती है, लेकिन क्षेपी में क्या होती है? ऊष्मा निकलती है। इसमें क्या हो जाता है? ऊष्मा निकलती है। तो आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? D is the right answer of this question. बिल्कुल सही। आंसर क्या लगाओगे? डी लगाओगे। किस आ, सन में एक प्रमुख कायापलट हुई थी जिसमें ब्रिटिश शासन की नींव को हिलाकर रख दिया था? इसे अक्सर स्वतंत्रता, इसे अक्सर स्वतंत्रता का पहला युद्ध कहा जाता है। तो वो हो जाएगा क्या? अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। और इसको कब शुरू किया गया था? इसको 10 मई को, 10 मई अठारह सौ सत्तावन में ये क्रांति शुरू की गई थी। कहाँ से? यूपी से। कहाँ से? यूपी के मेरठ से शुरू की गई थी। कहाँ से? यूपी के मेरठ से शुरू की गई थी। और यूपी के मेरठ को हम लोग क्या बोलते हैं? खेल नगरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? खेल नगरी बोलते हैं। ये भी आपको क्या करना है? नोट करना है, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा ए आ जाएगा। सत्रह सौ चौसठ में क्या हुआ था? बक्सर का युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? बक्सर।
का का युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? बक्सर का युद्ध हुआ था। ये भी आपको क्या करना है, नोट करना है। और क्वेश्चन पूछा जाए सत्रह सौ पैंसठ में क्या हुआ था, तो आप कहोगे इलाहाबाद की संधि, इलाहाबाद की संधि हुई थी। क्या हुआ था? सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि भी हुई थी, ठीक है। और यार तुम सेशन को सेशन को लाइक नहीं कर रहे यार, है ना, बताओ ऐसे कैसे काम चलता है, सेशन को लाइक नहीं कर रहे, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी ये पूरे भारत भारत में थी, ये पूरे भारत में थी, तो भारत के अलग अलग केंद्रों पर, भारत के अलग अलग केंद्रों पर अलग अलग क्या किया, नेताओं ने उसका नेतृत्व किया था। नेताओं ने भारत के अलग अलग केंद्रों पर अलग अलग नेताओं ने क्या किया था, उसका नेतृत्व किया था। ये बात आप लोग जानते ही हो। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि जो दिल्ली था, दिल्ली से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, तो भाई बहादुर शाह जफर ने किया था। बरेली से किसने किया था, तो भाई खान बहादुर खान ने किया था। कानपुर से किसने किया था, तो नाना साहब ने किया था। और आरा यानी बिहार से किसने किया था, तो कुंवर सिंह ने किया था। और अवध से किसने किया था, तो हजरत महल ने किया था। और झांसी से किसने किया था, तो रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। और हरियाणा से किसने किया था, तो राव तुलाराम ने किया था। ये क्या हो जाएंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के केंद्र हो जाएंगे। और ये क्या हो जाएंगे, व्यक्ति हो जाएंगे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या किया था, कहीं ना कहीं वहां पे गए थे और लड़ाई भी लड़ी थी और जनता का भी नेतृत्व किया था, जनता का क्या किया था, नेतृत्व किया था। ठीक है भाई, नोट कर लो आप लोग। यदि आप लोग वैसे पढ़ना चाहते हैं तो इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं। ये क्या हो जाएंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के केंद्र हो जाएंगे, ये विद्रोही नेता हो जाएगा और ये विद्रोह का दिन हो जाएगा कि किस दिन वहां पे शुरू की गई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। और ये विद्रोह के दमन करता, मतलब उस विद्रोह को किसके द्वारा दबाया गया था, और ये समर्पण करता, मतलब उस विद्रोह को कब पूर्ण रूप से दबाया गया। ये आपको क्या हो जाएगा, पूरी की पूरी भाई चार्ट हो जाएगी। इसको आप लोग पढ़ लो एक बार, क्योंकि यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन जरूर आता है, क्योंकि यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। जैसे हमसे बोल दिया जाएगा लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, जगदीशपुर में बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विरोध किसने किया था, ये सब क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, निर्वाचन मंडल जो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है उसका गठन कौन करता है? तो उसका गठन तो संसद, तो भाई केवल संसद नहीं, राज्यपाल तो नहीं और पूर्व राष्ट्रपति तो नहीं, तो संसद और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। आंसर क्या आ जाएगा भाई, ए आ जाएगा, ठीक है भाई। अब निर्वाचन होगा, किसका निर्वाचन होगा? निर्वाचन होगा भाई भारत के राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का, भारत के राष्ट्रपति का क्या होगा, निर्वाचन होगा। तो राष्ट्रपति का पद दिया गया है आर्टिकल बावन में राष्ट्रपति का पद दिया गया है। और आर्टिकल तिरपन कहता है, आर्टिकल तिरपन कहता है कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति क्या होगा, केंद्र की कार्यपालिका का अध्यक्ष होगा, राष्ट्रपति केंद्र की कार्यपालिका का अध्यक्ष होगा। और आर्टिकल चौवन क्या कहता है, आर्टिकल चौवन कहता है कि राष्ट्रपति का चुनाव होगा। लेकिन आर्टिकल पचपन क्या कहता है, आर्टिकल पचपन पर कहता है कि राष्ट्रपति का चुनाव तो होगा लेकिन किस रीति से उसका चुनाव होगा। देखो हम आपको बताते हैं, ये देखो आर्टिकल बावन में राष्ट्रपति का पद दिया गया है, आर्टिकल तिरपन में राष्ट्रपति की कार्यपालिका की शक्ति दी गई है, यानी राष्ट्रपति की कार्यपालिका की क्या दी गई है, शक्ति दी गई है, ठीक है भाई।
आर्टिकल चौवन में चुनाव दिया गया है, यानी राष्ट्रपति का चुनाव दिया गया है। और आर्टिकल पचपन में क्या किया गया है कि निर्वाचन की रीति, मतलब राष्ट्रपति को किस रीति से चुना जाएगा, तो उसकी रीति का नाम है एकल संक्रमणीय पद्धति, एकल संक्रमणीय पद्धति, एकल संक्रमणीय पद्धति, संक्रमणीय पद्धति, एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा राष्ट्रपति को चुना जाता है। अब ये एकल संक्रमणीय पद्धति क्या होती है, तो जैसे हमने बोल दिया चार राष्ट्रपति हैं, ए बी सी और डी, चार राष्ट्रपति हैं ए बी सी डी नाम के। अब मुझे वोट डालना है तो हम क्या कहेंगे, पहले नंबर पे ए को राष्ट्रपति बना दो, दूसरे नंबर पे डी को राष्ट्रपति बना दो, तीसरे नंबर पे सी को राष्ट्रपति बना दो और चौथे नंबर पे भाई बी को राष्ट्रपति बना दो। हम अपने जो वोट डालेंगे वो इस टाइप से वोट डालेंगे, यानी वरीयता क्रम में वोट डालेंगे। इसको बोलते हैं एकल संक्रमणीय पद्धति क्रम, ठीक है भाई। आर्टिकल छप्पन कहता है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा, पांच वर्ष का होगा। और वहीं पर आर्टिकल अट्ठावन कहता है कि राष्ट्रपति की योग्यता क्या होगी। वहीं पर आर्टिकल साठ कहता है कि राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा, तो राष्ट्रपति को शपथ दिलाएंगे कौन, सी जे आई दिलाएंगे, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया क्या दिलाएगा, राष्ट्रपति को शपथ दिलाएगा। और आर्टिकल इकसठ में क्या दिया गया है, राष्ट्रपति पर महाभियोग। आर्टिकल इकसठ में क्या दिया गया है, राष्ट्रपति पर महाभियोग, ठीक है भाई। आर्टिकल बहत्तर क्या कहता है, आर्टिकल बहत्तर कहता है कि राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति। आर्टिकल वन टू थ्री क्या कहता है, आर्टिकल वन टू थ्री कहता है कि राष्ट्रपति क्या कर सकता है, अध्यादेश जारी कर सकता है। आर्टिकल वन फोर थ्री क्या कहता है, आर्टिकल वन फोर थ्री कहता है कि जो राष्ट्रपति है वो क्या ले सकता है, वो सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है, सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट, यदि किसी वस्तु पर लागू एक स्थिर बल, बल की दिशा में वस्तु द्वारा स्थानांतरित बल और बल और दूरी का दूरी के परिणाम परिमाण के रूप में दर्शाया जाता है तो इसे कहा जाता है। जैसे हमने माना एक हमारा क्या है, एक वस्तु है और इस वस्तु को खिसकाकर हमने कहाँ पे, यहाँ पे पहुंचा दिया और हम ऐसा क्या लगा रहे हैं, बल लगा रहे हैं। तो बल लगाकर बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया को क्या कहा जाता है, कार्य कहा जाता है। और कार्य को हम लोग क्या बोलते हैं, वर्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वर्क बोलते हैं। इसको W से प्रदर्शित करते हैं। तो W बराबर क्या होता है, F into S cos theta. F into S क्या होता है, कॉस थीटा। तो आंसर क्या लगा दोगे आप लोग, भाई ये क्या होता है, किया गया कार्य होता है, ठीक है भाई। और कार्य का मात्रक क्या होता है, तो जूल होता है। क्या होता है, जूल होता है। और क्या होता है, अर्ग होता है कार्य का मात्रक, ठीक है भाई। एक जूल बराबर कितने अर्ग होता है, तो आप कहोगे एक जूल बराबर दस की पावर सात अर्ग होता है। ये भी आपको क्या करना है, नोट करना है। और क्वेश्चन पूछा जाए कि कार्य की मात्रा, कार्य का बीमा क्या होती है, कार्य की बीमा, कार्य की बीमा क्या होती है, तो आप कहोगे एम एल टू और T minus two, M L two T minus two, ये क्या होती है, कार्य की बीमा होती है। ये क्या होती है, कार्य की बीमा होती है। नोट कर लो आप लोग। आंसर क्या लगाओगे, ए लगा दोगे, ठीक है। किसी का कोई भी एनी वे कोई भी डाउट हो तो आप लोग हमें बता सकते हैं। नेक्स्ट, सुबंधु और घटखरपर और छपड़क, छपड़ाक और वीरसेन, इन सभी में क्या समानता है? तो ये सभी क्या थे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के क्या थे? दरबारी थे। ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के क्या थे? दरबारी थे, ठीक है भाई। और ये कौन हो जाएगा? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य हो जाएगा। और ये चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य कहा जाता था और इसको महाराजा धीराज भी कहा जाता है। महाराजा, इसको महाराजा धीराज के नाम से भी जाना जाता है, धीराज के नाम से भी जाना जाता है। इसको देवराज के नाम से भी जाना जाता है, देवराज के नाम से भी जाना जाता है। इसको देवश्री के नाम से भी जाना जाता है, देवश्री के नाम से भी जाना जाता है। इसको क्या बोला जाता है? शाकाहारी भी बोला जाता है, शाकाहारी भी बोला जाता है। ये भी आपको क्या करना है? नोट करना है। तो आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा बी, ठीक है। अब चंद्रगुप्त मौर्य के, सॉरी, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कितने भाई वो रहा करते थे, कवि रहा करते थे? तो दरबारी रहा करते थे नौ। कौन कौन सा? कालिदास, बाहिर मेहर, छपड़क और घटपकर पर और धनवंतरी, अमर सिंह, बरूची और बेताल भट्ट और शंकु। ये नौ के नौ दरबारी किसके दरबार में रहा करते थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। किसके? चंद्रगुप्त द्वितीय के, है ना। क्लासेस तेज कराते मतलब निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा उष्ण मरुस्थल है? निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा उष्ण मरुस्थल है, ये आप लोग बताओ। तो विश्व का सबसे उष्ण, सबसे बड़ा उष्ण मरुस्थल क्या हो जाएगा? सहारा मरुस्थल हो जाएगा, जो कि कहाँ पे है? अफ्रीका में है। कहाँ पे है? अफ्रीका में। इसको आप लोग नोट कर लो, ठीक है भाई। और अटाकामा मरुस्थल कहाँ पे हो जाएगा? ये आपका चिली में हो जाएगा। कहाँ पे हो जाएगा? चिली में हो जाएगा। और चिली देश कहाँ पे है? तो साउथ अमेरिका में है, साउथ अमेरिका में है। थार मरुस्थल कहाँ पे है? भारत में है। थार मरुस्थल कहाँ पे है? भारत में है। और कालाहारी मरुस्थल कहाँ पे हो जाएगा? बोत्सवाना में हो जाएगा, बोत्सवाना में, बोत्सवाना में हो जाएगा, ठीक है भाई, बोत्सवाना में हो जाएगा। बोत्सवाना भी आपका कहाँ पे है? अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। इनको आप लोग नोट करते, करते जाओ। बहुत बढ़िया। तो सभी पॉइंटों को आप लोग क्या करते जाएंगे? नोट करते जाएंगे। सभी पॉइंटों को आप लोग क्या करते जाएंगे? नोट करते जाएंगे, ठीक है। हाँ जी, जो आपका सहारा मरुस्थल है ये कहाँ पे पड़ता है? अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। कहाँ पे? अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। ये देखो, सहारा मरुस्थल कहाँ पे है? अफ्रीका महाद्वीप में है। ग्रेट विक्टोरिया कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है। दस्त ए काबिर आपका मरुस्थल कहाँ पे है? ईरान में है। और सोनोरन ये आपका कहाँ पे है? ये मैक्सिको में है। तो ये भी आपके क्या है? मरुस्थल हैं, जिनको आपको क्या करना है? पढ़ना है। नेक्स्ट, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने करवाया था। किसने करवाया था? औरंगजेब ने करवाया था। ये भी आपको बताना है, ठीक है भाई। और जो औरंगजेब है इसी को हम लोग क्या बोलते थे? जिंदा पीर बोलते थे, जिंदा पीर के नाम से जानते थे। इसी को हम लोग जिंदा पीर के नाम से जानते थे, आप लोग जानते हैं। और ये कब राजा बना था? ये कब राजा बना था? तो ये भाई सोलह सौ अट्ठावन में राजा बन गया था।
सोलह सौ अट्ठावन में राजा बन गया था और 1707 में इसकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। ये भी आप नोट करना। तो इसका जो इसका जो मकबरा है, औरंगज़ेब का मकबरा कहाँ पे है? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। महाराष्ट्र के महाराष्ट्र के कहाँ पे है? औरंगाबाद में है, औरंगाबाद। औरंगाबाद में है, ये भी आप नोट कर लो। और औरंगाबाद में बीबी का भी मकबरा है, किसका? बीबी का भी क्या है? मकबरा है। कहाँ पे? औरंगाबाद में। आंसर क्या लगाओगे? भाई सी लगाओगे। क्या लगाओगे? सी लगाओगे, ठीक है। हाँ जी, सोलह सौ अट्ठावन से 1707 तक ये क्या रहा था? राजा रहा था। नेक्स्ट, पुनर्गठित आयोग, पुनर्गठित योजना आयोग का नया नाम क्या है? तो देखो हमने आपको बताया था, कल ही बताया था कि योजना आयोग का नया नाम क्या है? नीति आयोग है, ठीक है भाई, हमने दोनों के बारे में बताया था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब पारित किया गया था? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को भाई 1878 में पेश किया गया था और इसी, इसके द्वारा क्या कहा गया था, इस, इसका क्या मतलब था, या इसमें किस वर्नाकुलर प्रेस एक्ट में क्या था? इसमें क्या था? इसमें था कि जो भी भारतीय हैं, जो भी भारतीय हैं वो क्या नहीं कर सकते, वो पत्र और पत्रिकाओं का प्रकाशन नहीं कर सकते, पत्रिकाओं का, वो पत्र और पत्रिकाओं का क्या नहीं कर सकते, प्रकाशन नहीं कर सकते। अब कहा यार बड़ी यार विडंबना की बात है, हम भारतीय पत्र और पत्रिकाओं का ही प्रकाशन नहीं कर सकते। इसीलिए इस एक्ट को क्या कहा गया था, इसको गला घोटने वाला एक्ट कहा गया था, गला घोटने वाला एक्ट कहा गया था, गला घोटने वाला एक्ट कहा गया था, ठीक है भाई। इसको कब? 1878 में लगाया गया था और 1882 में इसको समाप्त कर दिया गया था। क्या कर दिया गया था? समाप्त कर दिया गया था। किसके द्वारा समाप्त किया गया था? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा, लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन के द्वारा क्या कर दिया गया था, इसको समाप्त कर दिया गया था। ये भी आपको नोट करना है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसको लगाया किसने था, इसको लगाया किसने था, लगाया किसने था? तो आप कहोगे लॉर्ड लिटन ने, लॉर्ड लिटन ने, लॉर्ड लिटन ने लगाया था। किसने लगाया था? लॉर्ड लिटन ने इसको लगाया था। ये भी आपको नोट करना है। आंसर क्या लगा दोगे? आंसर लगा दोगे बी। क्या लगा दोगे? B is the right answer of this question. हाल क्या है दिलों का ना पूछो सनम। कह रहे sir ji please paid classes chapter करा दीजिए। पेड क्लासेस की चैप्टर कराएँगे अब दो जनवरी, रुक जाओ, दो, दो तीन दिन और रुक जाओ भाई साहब बस। हाँ लगाया था किसने? लॉर्ड लिटन ने लगाया था, लॉर्ड लिटन। और इसको हटाया किसने था? रिपन ने, लॉर्ड रिपन ने इसको हटाया था बस।
चलो भाई क्वेश्चन नंबर तीस, भरतनाट्यम जो आपका डांस है ये कहाँ का है? तमिलनाडु का है। कथकली कहाँ का है? कर्नाटक का नहीं, कर्नाटक का क्या हो जाएगा? यक्षगान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यक्षगान हो जाएगा, नोट कर लो आप लोग, ठीक है भाई। तो कथकली कहाँ का है? कथकली है केरल का। कहाँ का है? केरल का है, ठीक है भाई। और केरल का एक और है जिसको हम लोग बोलते हैं मोहिनीअट्टम। क्या बोलते हैं? मोहिनीअट्टम बोलते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? बी, ठीक है, पक्का। तो ये देखो हरियाणा के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। हरियाणा के गवर्नर हो जाएंगे बंडारू दत्तात्रेय, और यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा का राजकीय पशु क्या है? ब्लैक बक। यहाँ पे गोरखपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, लोग बाग इसका यूपी लगाकर आ जाते हैं। यहाँ पे सुल्तानपुर क्या है? पक्षी अभ्यारण्य है हरियाणा में। यहाँ पे करोह चोटी है हरियाणा में, और फाग डांस होता है, सॉन्ग डांस होता है, और छठी नृत्य होता है, और खोरिया डांस होता है। यहाँ पे धमाल डांस होता है और डेफ डांस होता है। यहाँ पे क्या है? बड़खल झील है। यहाँ पे क्या है? हरियाणा में बड़खल झील है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, चलो तुम्हें एक गाना सुनाते हैं। एक गाना सुना है, उसका बीच बीच का हमें पार्ट याद आ रहा है। वो कहता है, आंख उठाना तो उनका फिर ठीक था, आंख उठाकर झुकाना गजब ढा गया। कुछ ऐसा तुरंत याद आया है ना। अब क्या है ना, क्लास की समाप्ति आ गई है ना, इस वजह से तुम्हें गाना भी सुना दिया। मतलब आंख उठाना तो ठीक था, लेकिन आंखें उठी और फिर झुक गई, ये गजब ढा गया भाई साहब। चलो भाई, तो आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं, है ना। और क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इंडोनेशिया की राजधानी क्या हो जाएगी? नुसंतारा प्रस्तावित कर दी गई है। ये आपके देश राजधानियां हो जाएंगी इंपोर्टेंट, ठीक है भाई। देश का सबसे ऊंचा साइकिलिंग ट्रैक कहाँ पे बनाया गया था? तो ये मनाली में बनाया गया था। मनाली आपका कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, ठीक है भाई। और ये देखो हिमाचल प्रदेश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनको आप लोग पढ़ लेना। ये उत्तराखंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनको आप लोग पढ़ लेना।
महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 26 अगस्त को मनाया जाता है, महिला समानता दिवस मनाया जाता है, ठीक है भाई। और ये आपके अगस्त के इंपॉर्टेंट डेज हो जाएंगे, इनको आप लोग पढ़ लेना। और ये आपका क्या है, ये आपका भाई बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है। और बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में। कब? 1928 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट, तीन तरफ से मध्य प्रदेश से घिरा उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है? तो वो ललितपुर है, ठीक है भाई। तो क्वेश्चन नंबर 36 का भी हमने क्या कर दिया, आंसर कर दिया। और ये हमारा क्या था, लास्ट क्वेश्चन था, ये हमारा क्या था, लास्ट क्वेश्चन था। और इस प्रकार से आप लोग पढ़ते रहिए और बने रहिए, बिंदास रहिए, खुश रहिए और सारी चीज़ों को समझते रहिए, ठीक है। किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग हमें ज़रूर बताइए, किसी का कोई भी डाउट क्वेश्चन हो तो आप लोग हमें ज़रूर बताइए। सर आप आवाज़ क्या क्या बोल रहे हैं, सर की आवाज़ आशा भोसले जैसी है, है? तुमने आशा भोसले गई वैसे भोसले ही का नाम बताया, किसी और का बता देते। चलो भाई बहुत बढ़िया, तो आज के लिए बस इतना ही। बकाया आप लोग पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बने, बने रहिए, बिंदास रहिए, खुश रहिए और बिंदास रहिए, ठीक है। ये जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपको मुझे मेल करना है exampur अठासी at the rate Gmail dot com पर, ठीक है। तो सभी को फिर से एक बार जय हिंद, हमें कलम से क्रांति, जय एग्जामपुर, कर विजय एग्जामपुर।